Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय पर क्या करंट एनर्जीज है डियर गाइस, आपके पर्सन की tarot card में देखेंगे। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। क्या है एनर्जीज आपके पर्सन की इस समय पर, क्या चल रहा है उनकी लाइफ में, आपके साथ हैं कि आपके साथ नहीं है, दोनों ही चीज़ों को देखेंगे। सो जनरल रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है, ये जनरल रीडिंग है, सभी लोग देख सकते हैं। आप किसी भी राशि के लोग हैं वो देख सकते हैं। और आ, मतलब आपका मैरिड रिलेशनशिप है, आपकी लव लाइफ है, आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, आप फ्रेंड सर्कल में हैं या फिर आप रिलेटिव्स हैं, किसी के लिए भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। इस चीज़ को समझ लीजिएगा, ठीक है। सो देख लेते हैं कि क्या एनर्जीज है। ओ my God, stress! आपके पर्सन ने तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस कर रहे हैं। इतना ज़्यादा स्ट्रेस क्यों कर रहे हैं? फर्स्ट कार्ड यहाँ पर स्ट्रेस है और ये स्ट्रेस जो मुझे वाइब्रेशन मिल रही है उस वाइब्रेशन के तौर पर देखो ब्लॉक में डाला है ना आपको, या नो कांटेक्ट में है। देखो यहाँ पर जो मेरे को एनर्जीज आ रही है गुस्से में आकर या किसी की भड़काई में आकर कुछ ऐसी चीज़ों में आपसे दूरियाँ तो उन्होंने बना ली, लेकिन आप इनकी हालत तो देखिए, क्योंकि यहाँ पर दूरियों दूरियों में नहीं रह पा रहे ना ये आपके पर्सन। दूरियाँ तो बना ली और किसी के कहने पर या कुछ ऐसी चीज़ें हुई, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ पर दूरियों में रह नहीं पा रहे ना, हैप्पी नहीं रह पा रहे, स्ट्रेस कर रहे हैं। देखो जब ये आपसे बात करते हैं तब इनकी लाइफ में सब कुछ ठीक रहता है, ये बहुत हैप्पी रहते हैं, बट अभी स्ट्रेस इतना ज़्यादा इनको हो रहा है ना कि इनको लग रहा है कि ये अनब्लॉक करके आपसे बात कर लें, लेकिन कहीं ना कहीं या फिर कांटेक्ट कर लें आपसे। लेकिन मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि यहाँ पर एक दिख रहा होगा आपको लाइक थर्ड पर्सन की एनर्जीज आ रही है, कोई तीसरा इंसान है जो इनको बहुत ज़्यादा अपने कंट्रोल में करके रखा हुआ है और वो नहीं चाहता कि आपके पर्सन आपसे बात करे, और उसने इस हिसाब से इनको सेट किया हुआ है। अब ये फैमिली मेम्बर है या कोई Thirdparty है जिसके जिसका फियर या जिसकी वजह से आपके पर्सन मतलब आप अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हैं और कहीं ना कहीं आ, इतनी ज़्यादा मोहब्बत करते हुए भी आपसे इसमें दूरियां बना रहे हैं। तो बर्डन यहाँ पर मेरे को ज़्यादा नज़र आ रहा है और उस बर्डन की वजह से क्योंकि आपसे बात नहीं हो पा रही है तो पूरा माइंड पूरा फोकस आपके ऊपर है इनका, और बहुत ज़्यादा यहाँ पर मेरे को ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस कर रहे हैं आपके पर्सन, आपसे बात करने के लिए तरस रहे हैं, ऐसी एनर्जी मेरे को आ रही है। दूसरा यहाँ पर करेज का कार्ड है, the fool का कार्ड है। यहाँ पर राशियाँ भी बता देती हूँ। यहाँ पर तो सेपरेशन, ओ my God, आज तो मुझे लग रहा है किसके पर्सन की एनर्जीज आ रही है, I don't know, but ये पर्सन अब आपकी लाइफ में आने वाले हैं, क्योंकि मेरे को जो यहाँ पर जो एनर्जीज फील हो रही है उसके अकॉर्डिंग जो इतना स्ट्रेस और इतना एग्जॉशन हो रहा है ना, इसमें कोई भी इंसान दूर नहीं रह सकता, क्योंकि एक ना एक दिन आपके पर्सन को आपके पास आना ही है, क्योंकि फ्यूचर की एनर्जीज आ रही है। और अगर मेरे पास फ्यूचर की एनर्जीज आ रही है तो यहाँ पर यही है कि कम से कि कहीं ना कहीं आपका फ्यूचर साथ ही होगा, क्योंकि इस समय सिचुएशन बहुत डिस्टर्ब है और इतनी उदासी में कोई भी इंसान नहीं रह सकता, वो कहीं ना कहीं कांटेक्ट कर ही लेगा। तो ये चीज़ मेरे को इस समय नज़र आ रही है।
राशियाँ Aries, Pisces, Sagittarius, Aquarius, Virgo, Capricorn. Reunion की एनर्जीज आ चुकी है, तो कहीं ना कहीं अब ये रीयूनियन के लिए आपसे हाथ मिलाएंगे, ये आपके बिना नहीं रह पाएंगे, रो रो के रह रहे हैं ये आपके बिना। तो यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस, लियो सिंह राशि, कर्क राशि, लिब्रा, जेमिनी, स्कॉर्पियो। देखिए कौन सी राशि है ये। एरीज एंड सैजिटेरियस भी ज़्यादातर नज़र आ रही हैं यहाँ पर। कैप्रिकॉन, देखो यहाँ पर मेरे को रियूनियन की नज़र आ रही है एनर्जीज की रियूनियन करेंगे। बहुत टाइम से देखो ब्लॉक हैं और ब्लॉक में नहीं रह पा रहे हैं। आप साफ समझ लीजिए आपके पर्सन आपके बिना नहीं रह सकते हैं आप, क्योंकि ये आपके पास आएंगे। ये अगर इन, इन्होंने किसी और के साथ रिलेशन में रख लिया है तो भी लौटेंगे, किसी और के साथ अगर चले गए तो कि यहाँ पर मैं इनकी एनर्जीज़ को देख रही हूँ कि पास्ट का रिलेशन आपका नज़र आ रहा है और आप दोनों के बीच में पास्ट से रिलेटेड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनर्जीज आ रही है। यहाँ पर ट्रैवल की एनर्जीज आ रही है। तो मुझे कौन लोग ट्रैवल कर रहे हैं प्लीज़ मुझे ज़रूर बता दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ट्रैवल की एनर्जीज आ रही है। आपको कहीं जाना है या आप कहीं जा रहे हो या कहीं से आ रहे हो, कुछ तो ऐसी एनर्जीज है, क्योंकि पता नहीं किसकी एनर्जीज क्लिक की है। या तो हो सकता है कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस में रह रहे हैं हैं अभी वो आपसे मिलने आ रहे हैं, क्योंकि ट्रैवलिंग की एनर्जीज यहाँ पर साफ है। तो प्लीज़ अगर कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा अगर आप कहीं जा रहे हैं या कहीं से आ रहे हैं या कहीं ऐसा घूमने का प्रोग्राम है, क्योंकि या ये भी हो सकता है कि आपके जो पर्सन है वो आपसे मिलने आ रहे हो, बहुत ज़्यादा दूरियां हो आप में, लॉन्ग डिस्टेंस हो, और वो सोच रहे हो कि भाई मिल के बैठ के हम बात कर लें। मैरिज यहाँ पर फिक्स हो सकती है इनके साथ। अगर मैरिज के लिए रीडिंग देख रहे हो तो लव मैरिज का चांस है बहुत ज़्यादा, इनके साथ हो सकती है मैरिज। रियूनियन की एनर्जीज आ रही है, डिफरेंट साइड मैरिड हो आप लोग अगर, या फिर ऑलरेडी मैरिड हो लव रिलेशनशिप में, तो यहाँ पर ये जो पर्सन है ये आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री कर रहे हैं। इनसे आप दूर नहीं जा सकती क्योंकि ये आपके बिना इनका ये हाल हो रहा है। और इस समय इन्होंने आपको ब्लॉक ज़रूर कर दिया है, लेकिन ब्लॉक करने के बाद ये पूरी तरीके से इनका दिमाग आप में है। जितना दिमाग इनका जब नहीं था आप में, जब ये आपसे बात करते थे, जितना दिमाग इनका आप में अब लगा हुआ है जब इन्होंने आपको नो कांटेक्ट कर दिया। तो अजीब बात है ये भी, क्योंकि देखो ब्लॉक इन्होंने सिर्फ इसलिए किया था ना क्योंकि बात नहीं करनी थी या गुस्सा नाराज़गी हो गई थी, मिसअंडरस्टैंडिंग या फिर बर्डन है ना, लेकिन इसलिए तो ब्लॉक नहीं किया था ना कि अभी पूरा पूरा दिमाग इनका आप ही में लगा रहे, क्योंकि अभी मैं देख रही हूँ ब्लॉक तो कर दिया, लेकिन अब इनको पास्ट से रिलेटेड सारी बातें याद आ रही हैं, हम क्या कर रहे थे, कैसे, लाइक बहुत सारी चीज़ें ऐसी, और घुट घुट के जी रहे हैं। मतलब कहीं ना कहीं इनको लग रहा है कि अब ये आपकी लाइफ में दोबारा आ जाए, तो ये सिचुएशन है। दूसरी चीज़, इनकी लाइफ में सुख नहीं है, ये अपनी लाइफ में खुश नहीं है। इनकी लाइफ में क्या है ना कि इनकी एक लाइफ में एक हैप्पीनेस होती है, तो वो हैप्पीनेस मुझे नहीं दिख रही है। तो स्ट्रेस बहुत है इनकी लाइफ में, जिस स्ट्रेस में ये नहीं रह पाएंगे चाहे कोई भी एनर्जीज हो। तो अब ये इस एनर्जीज से निकल कर कहीं ना कहीं इस एनर्जीज में आ रहे हैं, जो कि इस चीज़ को बोल रहे हैं कि पर्सन जो है आपके, वो आपकी लाइफ में ही हैप्पीनेस महसूस करते हैं और बात खुद ने बंद की है, लेकिन बिना बात करे आपके साथ ये रह नहीं पा रहे हैं। तो अब इनको अनब्लॉक करके आपके साथ वापस से दोबारा से रिलेशन रखना है। एंड जो भी ये थर्ड पर्सन है, देखो ये बहुत ज़्यादा मतलब एक ऐसा पर्सन है जो इनको हर तरीके से एक फंसाव इनको महसूस हो रहा है इस पर्सन में। तो कहीं ना कहीं इनसे निकलेंगे, लेकिन इनके साथ इनसे निकलने के लिए भी ना इनको आपका साथ चाहिए। ये चीज़ मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये अकेले अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर पाएंगे बिना आपके, क्योंकि इनका मन जो है वो आप में ही रखा हुआ है। और अगर ये कुछ करते भी हैं लाइफ में, जैसे आगे बढ़ते भी हैं कुछ किसी चीज़ में, करियर में, लाइफ में, तो भी कहीं ना कहीं आपके बिना इनकी लाइफ सूनी है, क्योंकि स्ट्रेस हो रहा है इनको। तो ये सिचुएशन है आप लोगों के बीच में। तो कहीं ना कहीं मैरिज का योग दिख रहा है, रियूनियन से रिलेटेड एनर्जीज है, डिफरेंट साइड मैरिड है, बहुत हो गया दूरियां बर्दाश्त नहीं हो रही हैं इनको। और अब ये आपसे बोलेंगे, बात करेंगे, प्रेशराइज कर रहा है कोई थर्ड पर्सन कि आपके साथ, उनके साथ रिलेशन के लिए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपके पर्सन उस रिलेशन में जाएंगे। आपके पर्सन पूरी तरीके से आपकी लाइफ में लौट कर आएंगे, ऐसी एनर्जीज मेरे को दिख रही है। So I hope so connect की होगी मेरी ये tarot card reading. और अगर पर्सनली कोई भी गाइडेंस लेनी है तो आप ले सकते हैं, मेरा नंबर मेरे वीडियो पर मिल जाएगा आपको। And take care, bye bye.